Hello friends, welcome to VET BHAI KA GYAN from Sunshine Express. तो आज हम जो है BVSc and AH 1ST YEAR 2017 का LPM paper जो है कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट जो है फिल इन द ब्लैंक्स। तो an adult breeding male of horse is known as stallion, आप पढ़ चुके हैं, सारे टर्मिनोलॉजी जो है पढ़ा दी जाती है। फिर है growing female of goat is known as, तो इसका आंसर है डो। फिर है act of mating in sheep is known as, ये आप जानते हैं टपिंग है। फिर है no goods vehicle shall carry more than dash cattle, तो 6 इसका आंसर है, 6 कैटल ये आपको याद रखना है। फिर है dash is the score that indicates a cow's relative fatness और बॉडी एनर्जी रिजर्व्स, तो body condition score BCS जो है इसका आंसर है। फिर है a cow dash to be mounted by another cow is the best indication of heat in the dairy cow, तो इसका जो आंसर है हाइफेयर, और हाइफेयर को जो है अलाउ करते हैं माउंटिंग के लिए। फिर है period between date of calving and the date of successful conception is known as, तो इसे सर्विस पीरियड बोलते हैं, ये आप जानते हैं। Dash is the most common disease of the newborn calves, तो ETEC मतलब ब्रैकेट में कोलाई, काफ डायरिया जो है वो मोस्ट कॉमन है, काफ डायरिया, ये आपको याद रखना है। फिर है the practice of feeding high quality and balance feed to heifer to prepare them for calving is known as, तो फ्लशिंग या फिर streaming up. Dash is known as queen of fodder, तो आप जानते हैं ल्यूसिन, ये आपको याद भी रखना है। फिर बॉटनिकल नेम ऑफ बरसीम पूछ रहा है, ठीक है, बरसीम का क्या है, ट्राइफोलियम अलेक्जेंड्रियम। फिर है Kent is a variety of, ये पहले भी आ चुका है, इसका आंसर आप जानते हैं mango. Sorghum bicolor contains toxic substance dash, तो इसका आंसर है हाइड्रोसाइनिक एसिड जो है टॉक्सिक जो है कंटेन करता है सॉर्गम। फिर है dash is defined as a state of body and mind as sentient animals which attempts to cope with its environment, तो इसका आंसर है एडेप्टेशन। फिर है dash deal with our का our values of what is good और bad, right और wrong, how we out be behave and live our lives, तो इसका आंसर है इथोलॉजी, ये आपको पता होना चाहिए। फिर है full form of SPCA is, तो society for the prevention of cruelty to animals, ये आपको याद रखना है। फिर 17 चलते हैं, animal welfare board of India was established in the year, ये आपको जानकारी दे दूँ 1962 इसका आंसर है, आपको याद रखना है। और India's national first national park was established in 1936 as Hailey national park now known as, ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ये आपको याद ही रखना है। आप जितनी बार भी LPM देखेंगे तो आपको ये वर्ड तो मिलेगा ही मिलेगा, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। फिर है Nanda Devi national park is situated in the state of, तो उत्तराखंड। फिर है full form of WWF, ये आपका वो वाला नहीं है, ठीक है, WWF इसका मतलब है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड।
अब हम एमसीक्यूज स्टार्ट करते हैं। तो पहला है in the year 2012 buffalo population in India, फिर नेक्स्ट है 2012 गोट पॉपुलेशन इन इंडिया। तो दोनों का जो है अभी नया लेटेस्ट सेंसस आया है, तो आपके स्क्रीन के ऊपर जो है इनकी नई पॉपुलेशन लिख रखी है। अब नेक्स्ट चलते हैं, in the year of 2012 the total volume of milk produce in India was. तो ये भी जो है एक पुराना क्वेश्चन है, तो अब आपके नया लेटेस्ट जो है आपकी स्क्रीन के ऊपर जो है मिलियन टन्स जो है शो हो रहा होगा, वही अभी का लेटेस्ट पॉपुलेशन मिल्क प्रोड्यूस्ड है वॉल्यूम। फिर which of the following is not a drought purpose cattle breed. तो आप जानते हैं वाइट सिंधी जो होती है इसे थार पारकर भी बोलते हैं, तो ये जो है not a drought purpose cattle breed है। फिर है period from a date of cow stops milk production to the next calving is known as, ये आप जानते हैं ड्राई पीरियड, यस। फिर है the process of separation of the apparently healthy that have been exposed to a risk of infections from those animals that are healthy and have not been exposed to a risk of infe-, infection is known as. तो ये आप जानते हैं, ये पूरा मैं ये पूछ रहा है कि ऐसा हेल्दी एनिमल को सेपरेट करना, और आपका ये टर्म कॉमन भी है, आप जानते भी है, क्वारंटाइन इसका आंसर है, अभी बहुत फेमस भी हो रखा है। फिर है the site of recording pulse rate in pig is, तो ये आपको याद रखना है, both femoral and middle coccygeal artery. फिर है normal body temperature ranges in cattle is, ये आप जानते हैं, यस 37.8 से एट थर्टी एट पॉइंट नाइन। फिर है tongue rolling is a vice abnormal behaviour which of which is the most commonly observed in, तो इसका आंसर क्या है, कैटल। फिर है conservation of green forage containing high moisture 65 से 70% in a control and aerobic condition resulting into fermented feed is known as, तो साइलेज इसका आंसर है। ये तो इसकी डेफिनेशन आपको याद रखनी ही है। Which of the following is maintenance type of roughage, तो ये आपको पता है सीरियल फॉडर एंड ग्रासेस जो होती है वो मेंटेनेंस टाइप ऑफ रफेजेस होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, bajra is also known as, आप जानते हैं इसे, बाजरा को क्या बोलते हैं, पर्ल मिलेट भी बोलते हैं। काजरी इज लोकेटेड एट, ये तो सब जानते हैं, जोधपुर में जो है काजरी लोकेटेड है। Which of the following is a NGO related with animal welfare, तो आप जानते हैं centre for action research and technology for man animal and nature. अब इतना बड़ा नाम है, इसको छोटा सा बता दूं, कार्टमैन, याद रखना कार्टमैन जो है एनजीओ है, C A R T M A N, ठीक है। फिर feed which contains less than 18% crude fibre and high in total digestible nutrients is known as, ये तो आपको पहली क्लास में पढ़ाया जाता है, इसका आंसर है कंसनट्रेट। फिर है which of following is और are rules regulations laws on animal welfare, तो आपको बता दूं कि पीसीए एक्ट 1960, पीसीए क्या है, prevention of cruelty to animals जो है इसका आंसर है। Prevention of animal to cruelty PCA act two nineteen sixty is related with. अभी अपन ऊपर पढ़ा, नीचे वाला अगर आपको ऊपर वाला आता है तो ये नीचे वाला तो आराम से आ जाएगा। दोनों है क्रुएल्टी टू एनिमल जनरली और एक्सपेरिमेंटेशन of animals और क्या क्या है, परफॉर्मिंग एनिमल्स, ये सारा जो है इंक्लूड करता है ये एक्ट। फिर है carcass can be dispose by which of the following method, तो बोथ मेथड ये आपको याद रखना है। लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन भी होता है, अल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस भी होता है। मेजर में आता है तो आपको मैं डिटेल भी आपको बता रखा है। फिर है numbers of wildlife sanctuaries in India is about, तो 537, ये आपको याद रखना है डाटा। फिर है the zoo can be characterise as medium size zoo when number of species exhibited is, तो आप जानते हैं इसका 20 से 49, एक आगे इसका मेजर में भी हम जो है इसको मेजर में भी आता है तो उसमें पूरा कैटेगराइजेशन पूछ लेते हैं कि medium zoo, small zoo, mini zoo, large zoo, पर आपको जो है उस समय वो एक टेबल आती है वो आपको याद रखनी है, तो उससे आपको सब कुछ क्लियर हो जाता है। फिर है अटेम्प्ट एनी टेन पर हम आपको सारे बताते हैं, डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। तो पहला है लाइव स्टॉक, ये सब जानते हैं। Livestock means stock of items of property, ठीक है, दैट इज़ अ लाइव, मतलब प्रॉपर्टी भी क्या से लाइव होनी चाहिए। In broad sense includes all animals, birds and other living creatures used for producing products for use of animals, but mainly include farm animals. ज़्यादातर क्या इंक्लूड होते हैं, फार्म एनिमल्स ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है डिसइंफेक्शन। तो आप जानते हैं it is a common management practice is used to kill और रिमूव बैक्टीरिया एंड पैरासाइट। ऑब्जेक्टिव क्या होता है इसका, डिसइंफेक्शन इज टू रिड्यूस और eliminate micro organism, decontamination of objects before use. तो एग्जांपल आप जानते हैं एंटीसेप्टिक, बैक्टीरियोसिडल, बैक्टीरियोस्टैटिक वगैरह ये सारे होते हैं। फिर है वाइस। तो वाइस जो होता है it is an undesirable quality in an animal और बैड हैबिट, किसी की बैड हैबिट है एनिमल की और unnatural habit of animal. Example आप जानते हैं टंग रोलिंग इन कैटल, अभी अपन ने देखा भी था, इसमें एक फिलअप भी आया था। फिर है क्रिब बाइटिंग इन हॉर्सेज। कलिंग, तो the term cull means remove from group, मतलब ये ऐसा होता है अनडिजायरेबल वीकेंड एनिमल्स होता है वो जो है रिड्यूस कर दिया जाता है, रिमूव कर दिया जाता है। तो रिड्यूस और control the size of herd by removal of specially weaker animals, ठीक है। फिर जो है ड्रॉट एनिमल पावर, तो ये क्या होता है, a strong working animal use to draw a load, जिसकी कार्ट बैलगाड़ी जिसे बोलते हैं, अपलो करने के लिए एक्सेट्रा वगैरह सब इसमें यूज़ किया जाता है। फिर अब हम नेक्स्ट करते हैं जल्लीकट्टू। तो आप जानते हैं बुल टेमिंग स्पोर्ट होता है जो कि तमिलनाडु में होता है, ये एक पोंगल सेलिब्रेशन का पार्ट है। जल्लीकट्टू कम्स फ्रॉम तमिल, ठीक है। इसका जो टर्म जो है वो एक जल्लीकट्टू का मतलब एक ऐसा है, कट्टू मीन्स पैकेज होता है और जली जो है आगे का सैली कसु, वो इसका मतलब होता है कॉइन्स। तो इसके अंदर क्या करते हैं, उसके हॉर्न्स पे, बुल के हॉर्न्स पे जो है इसे कॉइन्स के पैकेज को टाई कर देते हैं और जो है प्राइज मनी कर देते हैं उसकी डिसाइड। फिर this games causes major injuries, आप जानते हैं डेथ भी हो सकती है, against the animal welfare issue, तो इसको जो है हमने एलिमिनेट करने की भी बहुत कोशिश की है एक्ट ने। फिर है फूका, तो ये जो होता है काउ के अंदर ब्लोइंग होती है और काउ ब्लोइंग और फूका means a process in which forceful blowing of air into cow's anus और vagina to induce her to produce more milk. फिर नेक्स्ट चलते हैं रबी फॉडर, ठीक है, रबी फॉडर नेक्स्ट है खरीफ फॉडर। आपको एक इसका डिफरेंस भी पता ही है, रबी खरीफ में डिफरेंस भी पूछ लेते हैं, तो आपको दोनों में ऐसे ही कंपैरेटिव बता देता हूँ। रबी जो है नॉन मानसून में सीजन क्रॉप है और वो जो है खरीफ वाली वो मानसून यानी रेनी सीजन क्रॉप है। रबी जो है cold and nearly dry condition में होता है और रबी खरीफ जो है वो हॉट और वेट कंडीशन में होता है। उसके अंदर सोइंग टाइम क्या होता है, अक्टूबर से नवंबर। उसके अंदर खरीफ के अंदर क्या होता है, जून से जुलाई। रबी के अंदर होता है मार्च से अप्रैल के बीच में हार्वेस्टिंग और उसके अंदर जो होती है अक्टूबर से नवंबर के बीच में हार्वेस्टिंग। आप रबी क्रॉप्स के जानते ही हैं सारे एग्जाम्पल, वीट, बार्ले। और खरीफ का क्या है, राइस, मेज़, कॉटन, ठीक है, ये सब आपको पता है। फिर अपन चलते हैं हैफियर। हैफियर आपको पता ही है, टर्मिनोलॉजी में पढ़ाते हैं, a young female cow specially one that has not yet calved, मतलब अभी तक उसने अभी कार्विंग नहीं हुई है, उसके पहले क्या है ये सारा हैफियर। अब हम चलते हैं जू। तो ये आप जानते हैं एक पार्क होता है where many kind of wild animals are kept, जहाँ पे बहुत सारे रखते हैं wild animal so that people can look at them and where they breed, studied and protected. फिर है सेंचुरी। सेंचुरी आप जानते हैं it is a natural habitat owned by government and aim is to protect particular flora and fauna. Human activities are allowed and no fix boundary and open to general public, ठीक है, ये ओपन होता है पर एक कुछ रिस्ट्रिक्शन भी होते हैं। नोट स्टार्ट करते हैं तो पहला है कोलोस्टमी, आप जानते ही हैं, पढ़ते ही आ रहे हैं, इट इज़ इंपॉर्टेंट भी है ये बहुत। तो it contains high level of antibodies that cows need to prevent disease caused by micro organism, ये बहुत ही अच्छा होता है, essential to both early health and survival, ठीक है। Feed colostrum as soon as possible after birth, आप जानते हैं आइडियली विद इन एक घंटे में जो है फीडिंग करा देनी चाहिए कोलोस्ट्रम की। It is first secretion of cows after calving, ये इसकी मेन डेफिनेशन है, ठीक है, फर्स्ट सिक्रेशन होता है। It is a thick and yellow in colour, it contains more amount of proteins, vitamin A than normal milk, ये आपको पता होता है। फिर है नेक्स्ट अपन चलते हैं, वो है body condition score of livestock. तो ये अभी जो है आपने इसका फिलअप्स भी आया था। तो it is a visual assessment of subcutaneous fat on a bones of cow, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट मैनेजमेंटल टूल होता है ताकि इम्प्रूव कर सके प्रोडक्शन को, ठीक है, and reproduction efficiency to at farms, ठीक है। Most body condition scoring system are 5 पॉइंट सिस्टम, मतलब 5 पॉइंट सिस्टम होता है। This system will teach you to evaluate specific areas of pelvis and loin in an orderly fashion, ठीक है। इसको और इसका रेंज होता है 1 से लेके 5 तक। इंक्रीमेंट जो होता है इसका 0.25 जो है इसका एक जो है इम्प्रूवमेंट होता है, इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट होता है। फिर अपन चलते हैं नेक्स्ट ORGANIC LIVESTOCK PRODUCTION। ये ऑर्गेनिक वर्ड जो है आपको बहुत बार सुनने को मिलेगा, ठीक है। It means providing all natural conditions with restricted use of medicinal drugs and production of healthy product without use of pesticides and fungicides etcetera, providing fresh air and open space for exercise, clean and dry bedding, clean drinking water, ठीक है, direct sunlight, hygienic shelter. So it is food production within large number of rules restricted, ठीक है, directed by high status of animal welfare, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है ORGANIC LIVESTOCK FARMING में इंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट जो है Scarcity fodders। तो fodder scarcity में इफेक्ट LIVESTOCK heat, ये आप जानते हैं, decreasing grassland areas and increasing diversion of crop residues for fuel and industrial use creating, ठीक है। अब जो है Scarcity of fodder जो है creating scarcity of fodder, different scarcity fodders जो है इसके है। पहला है फील्ड क्रॉप्स, सेकंड है क्रॉप रेसिड्यूज, थर्ड है वेजिटेबल क्रॉप रेसिड्यूज, फोर्थ है नॉन ट्रेडिशनल प्लांट, फिर है plant oriented waste, agro industry waste and others, unconventional feed and vegetable and animal protein, ठीक है। ये सारी जो है इसके रेसिड्यूज होते हैं जो कि अपन जो है LIVESTOCK में इफेक्ट भी करते हैं और काम भी आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपना है leguminous and non leguminous fodder। तो लेग्यूमिनस फॉडर आप जानते हैं हाई प्रोटीन कंटेंट होता है, generally independent to soil for nitrogen requirement, improve soil fertility, sensitivity to climatic variations. Hay जो है कंजर्व फॉर्म में रहता है, मतलब आप याद रख लेग्यूमिनस वाले जो क्रॉप्स है वो हे प्रोडक्शन में काम आता है जिसकी बरसीम ल्यूसिन, और नॉन लेग्यूमिनस वाले जो है साइलेज कंजर्व में काम आता है जिसकी ज्वार, बाजरा, मेज, ये नॉन लेग्यूमिनस है। तो ये जो होती है रिच इन एनर्जी होती है non leguminous, depend on soil for nitrogen fix requirement, ठीक है, लेस सेंसिटिव होती है क्लाइमेटिक वेरिएशन से, ये सारी चीज़ें जो है इसमें इंक्लूड होती है। नेक्स्ट अपन चलते हैं IAEC। अब ये क्या है, इसकी फुल फॉर्म जो होती है इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिक्स कमिटी, ठीक है। ये जो कमिटी है वो प्रिस्क्राइब्ड किसने की है, CPCSEA under PCA Act 1960 and Breeding and Experimentation Rule 1988। अब CPCSEA का फुल फॉर्म हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है। फिर इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है IAEC का, तो ऑब्जेक्टिव क्या है, to supervise and evaluate all aspects of animal care, ठीक है। Experiment shall be performed within supervision of duly qualified person. और IAEC जो है scrutinise all project proper for experimentation on small and large animals. तो ये सारा जो है ये कंडक्ट कौन करता है, IAEC। फिर है Wildlife protection है 1972, ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, LPM का पार्ट है, क्वेश्चन आते ही आता है। तो ये जो होता है is the act of a parliament, ठीक है, in of India enacted for protection of plants and animal species. जो वाइल्ड लाइफ एक्ट प्रोटेक्ट प्रोवाइड करता है, state wild life advisory board जो बैठता है, regulation for hunting wild life wild animals and birds establish for sanctuaries and national parks, regulation for trade impose penalties for violating the act, अगर कोई एक्ट वायलेट करता है तो उसके लिए पेनल्टीज लगानी है। Harming endangered species listed in schedule 1 of the act is prohibited throughout India. तो wild life warden and their staff administered this act. तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फिर अपन चलते हैं classification of zoo in general. तो ये जो है जू जो होता है क्लासिफाइड होता है different factors associating it area, number of species etcetera. तो पहला है कैटेगरी, फिर अपन कैटेगरी से चलेंगे large zoo, medium zoo, small zoo और मिनी जू का जो है कंपैरिजन करता है। तो जिसके एरिया इन हेक्टर्स, तो लार्ज जू में जो है मोर देन 75 हेक्टर्स, वो मीडियम वाले में 50 से 75, स्मॉल वाले में 20 से 50 और मिनी वाले में लेस देन भी 20, ठीक है। नंबर ऑफ एनिमल एग्जिबिटेड, तो लार्ज में मोर देन 750 जो है आ सकते हैं, मीडियम में 500 से 750, स्मॉल में 200 से 499 और मिनी जू में जो है 200। फिर जो है नंबर ऑफ स्पीसीज एग्जिबिटेड, तो more than 75 species exhibit in large, medium में 50 से 75, स्मॉल में 20 से 49 और मिनी में जो है 20। फिर endangered species number species exhibited, ठीक है, एंडेंजर्ड स्पीसीज जो मोर देन 15 तो होती है लार्ज जू में, मीडियम में 10 से 15, स्मॉल में 5 से 9 और more than 5 in mini zoo. तो ये अब हम मेजर स्टार्ट करते हैं। तो पहला है what do you mean by milking, what are different methods of milking, describe methods of milking in detail. तो मिल्किंग आप जानते हैं, it is act of collecting milk release from a cow and cow's udder after stimulation of a cow, ठीक है। मेथड्स दो तरह करते हैं, हमें जानते ही हैं, हैंड मिल्किंग और मशीन मिल्किंग पहले भी पढ़ चुके हैं। डिफरेंट मेथड जो है हैंड मिल्किंग के वो भी डिफ्रेंशिएट हो रखे हैं। तो पहला है स्ट्रिपिंग, सेकंड है फिस्टिंग या नकलिंग, थर्ड है फुल हैंड मिल्किंग और फोर्थ है full hand milking followed by stripping. तो पहला है फुल हैंड मिल्किंग, तो grasping the teat with all 5 fingers, ठीक है, और pressing against the palm does full hand milking. फिर स्ट्रिपिंग, आप पिक्चर देखते रहिए, firmly holding the teat between the thumb and forefinger और drawing it down the length of the teat and at the same time pressing it to cause the milk to flow down in the stream, ठीक है। फिर अपन चलते हैं फिर है फिस्टिंग और नकलिंग, तो bend the thumb against the teat, knuckling should be always be avoided, prevent injuries teat tissue, ठीक है, टीट टिश्यू का इंजरी होता है तो इसे अवॉइड किया जाता है। अब हैंड मशीन मिल्किंग जो भी है ये चीपर कॉस्ट में मिलने लगी है। फिर है मशीन मिल्किंग, तो मशीन मिल्किंग का प्रिंसिपल होता है it opens the teat canal through the use of partial vacuum, तो ये इट मसाजेस द टीट, ठीक है। इसके एडवांटेजेस काफ़ी हैं क्योंकि मिल्किंग काउज क्विकली और एफिशिएंटली मिल्क देती है और without injury the udder, main तो ये पॉइंट है। No pain, no pain cause, ठीक है। It is easy to operate, save time, very hygienic and energy conserving, milk from the udder can be removed completely. तो ये जो है सिस्टम बहुत ही अच्छा है। फिर अपन चलते हैं next question, what do you mean by performing animals, describe different types of performing animals, what are the protection and welfare of performing animals under law. तो आपको बता दूं कि जो लॉ परफॉर्मिंग एनिमल्स क्या होता है, जो कि एनिमल्स जो आप जानते हैं फिल्म में यूज़ किए जाते हैं और एंटरटेनमेंट पर्पस, पर्पस के लिए जो यूज़ करते हैं उन्हें परफॉर्मिंग एनिमल्स बोलते हैं। तो, तो the law under P C A two thousand nineteen sixty, sorry, of the performing animals rules 1973, performing animals means any animals which is used for the purpose of any entertainment to which the public is admitted through the sale of tickets, ठीक है। परफॉर्मिंग एनिमल्स जो है इसके एग्जांपल्स आपको पता होना चाहिए। तो पहला है एनिमल रेसिंग, बुल फाइटिंग होती है गोवा में, कॉक फाइट्स और पार्टिज फाइट्स, ठीक है। पार्टीज मतलब तितर, ठीक है। ऑब्जेक्टिव इसका आपको पता होना चाहिए, to provide quality long term care to the growing number of animals at sanctuaries, animals who really rely on an intact functioning social order to prevent stress and maintenance normal physical and mental health, ठीक है। उसकी नॉर्मल फिजिकल और मेंटल हेल्थ को आपको ध्यान में रखना है। प्रोफाउंड डिस्ट्रप्शन इन रूटीन और changes in environment and compensation can cause trauma, ठीक है। कंपेनियंस को ट्रॉमा भी हो सकता है to individual animals. Animals considered as performing animals are elephants, bears, small primates etcetera etcetera, ठीक है। तो आप जानते हैं परफॉर्मिंग एक्ट जो एनिमल का जो है रजिस्टर्ड रूल जो है 2001 में था, जो इंक्लूड करता है animal used in films and और फॉर इक्वाइन इवेंट्स। तो ये प्रोहिबिट कर दिया था एग्जिबिटिंग और training of any performing animals unless the person is not registered with prescribed authority, ठीक है। Bear, monkey, tiger, panther, lion can't be trained, ठीक है, ये आपका रूल है। नेक्स्ट अपन चलते हैं what is silage and what are the characteristic of good silage, ठीक है। क्वालिटी क्या बतानी है आपको, गुड क्वालिटी। फिर है describe methods of silage making. तो आप जानते हैं साइलेज क्या होता है। Simple and speed silage is a green material produced by controlling fermentation Produced by controlled fermentation, ठीक है, of a green fodder crop retaining the high moisture content, contains about 14 से 16% crude protein. तो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है इसकी? It is determined mainly by the colour, physical state, pH, odour, lactic acids. आप जानते हैं पीएच जो होती है 3.5 से 4.2 होती है और लैक्टिक एसिड जो होता है 5 से 15% होता है। It can be golden brown colour, yellow और ग्रीन कलर, ठीक है। अमोनिकल नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है लेस देन 10%, ब्यूटारिक एसिड भी होता है 0.2 से 5% के बीच में। स्मेल जो इसकी प्रेजेंट होती है। मेथड्स अब क्या क्या हैं, तो आप जानते हैं पहले preparation of pit, silo pit जिसे बोलते हैं, desired location and levelling of pit, ठीक है। The crop should be cut into small pieces of about 2 to 4 centimeter and should have 30 से 35% dry matter. Additive like molasses, molasses जो होते हैं 3 से 5% होते हैं, वो एडेड किए जाते हैं सॉल्यूबल कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करने के लिए। इसके साथ साथ जो है सॉल्ट फॉर टेस्ट, ठीक है, नाइट्रोजन प्रोटीन फॉर्म में भी दिया जाता है to improve palatability. Nitrogen content जो होता है सॉल्ट एंड यूरिया में भी added. Now the mixture of the whole then fill tightly in the silo pit, ठीक है। It should be filled rapidly and should be left open, not left open, ठीक है। It should be pressed and sealed as soon as possible so that no air pocket is left open. So after filling it, the soil should be covered with polythene sheet followed by the layer of soil and must mud to make it airtight. So removal of silo after 45 days, care should be taken in removing the silage from the cover, should be placed firmly and maximum face should be exposed during taking the silage. ये जो है सारा हमने कंप्लीट कर लिया है मेजर पोर्शन। तो अब जो है हमारा 2017 का LPM जो है कंप्लीट होता है PAPER 1। नेक्स्ट जो है PAPER 2 हम स्टार्ट करेंगे। Thank you, like share comment जरूर करें।